दुनिया में हर जगा अफ्रा तफ्री मची हुई थी। हैश्टाग वी लव मॉंस्टर्स के टैग के साथ मीन शेर होने लगे थे। गव्मेंट ने भी वो जैन के उस इलाके को सीज कर दिया और अपनी खास टीम को इस घटना की चान भी में भेज दिया। और यहां अश्रम के अंदर मॉनिटर रूम के एक बड़े टीवी पे आईशा और शापिका एक न्यूस चैनल पर हो रहा हंगामा देख रहे थे। नमस्ते दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्ट आपका होस गमल शर्मा और आप देख रहे हैं दास्तानि दानव। आज हमारे स्टूडियो में है मिस्टर पुशकर जो की एक रिपोर्टर है मिस्टर यादव जो की मिथिकल क्रीचर पर रिसोच कर रहे हैं। और हमारे साथ मौजूल है मिस्टर केविन जो की एक VFX आर्टिस्ट है और हमारे आखरी गेस्ट है स्वामी भूशन. चलिए, हम इन सब से पूशते हैं कि आप सब काम मिस्टर पुश्कर द्वारा बनाएगे वीडियो के बारे में क्या कहना है? पुश्कर की जो वीडियो है उसमें काफे कुछ धुनला धुनला नजर आ रहा है तो ये बता पाना काफी मुश्किल है कि या ये दानव ही है या कोई और जी. ये सनकर पुश्कर बोल पड़ा. अरे यादव जी मान लो कैमरा गलब हो सकता है पर मेरी आँखों ने तो साफ साफ देखा कि दो दानों बहां से गायब हुए हैं. I'm sorry to interrupt you Mr. पुश्कर पर आपकी जो वीडियो है उसे काफी दूर से लिया गया है. और जादक मुझे लगता है कि उस वीडियो में डिजिटली ग्रेन एफेक्ट डालके उस पे वो क्रीचर्स प्लेज किये गये हैं, जिससे कि वो वीडियो ओरिजिनल लगे. केविन की एबादसन स्वामी भूशन गुस्से में पूल पड़ा. मुर्क! इस दुनिया में इंसानों से पहले राक्षस ही आये थे! मैंने कई बार लोगों को ये बताया भी है, कि इस दुनिया पर आगे जाकर राक्षसों का ही राज होगा. जब मैं लोगों से ये कहता था, लोग मुझे पागल कहते थे. लेकिन आज इस दुनिया में राक्षस है, उस बात का प्रमान सब को मिल गया. वामी जी, पर आप अभी भी पागलों वाली बात ही कर रहे हो. ये सुनते ही स्वामी ने अपना माई को उस पर फैक मारा. टीवी में देखकर शापिका जोर-जोर से हसने लगे. आईशा भी उसे देखकर थोड़ा मस्कुराई. और वहाँ से खड़ी होकर उस रूम से बाहर अर्मान को धूनने के लिए निकले. आईशा ने उसे आश्रम में हर जगा धून्दा. लेकिन वो कहीं नहीं मिला. आईशा ने वहाँ प्रांगन में खेल रहे एक बच्चे से पूछा कि अर्मान कहा है. उसने कहा, ये सुनकर आईशा आश्रम के पीछे की तरफ जाने लगे और शापिका उसके पीछे पीछे चलने लगे. आश्रम के पीछे जाते ही, आईशा ने देखा कि अर्मान किसी के साथ बाते कर रहा था. उस आदमी ने खुद को एक बड़े काले कपड़े से ढखा हुआ था. आईशा को वहाँ आते देख, अर्मान ने उस आदमी के हाथ में कुछ दिया, और वो आदमी वहां से गायब हो गया. आईशा ने ये देखते ही तुरंट अर्मान से पूछा, कौन था वो? अरे वो? वो तो जंगल का एक आदिवासी है, जो मुझे इस इलाके की सारी जानकारी देता है. पर तुम उसे यहां क्यों मिल रहे थे? सबसे चिपके? अरे वो तो मुझे उससे… अर्मान आगे कुछ कहता, उससे पहले ही आईशा वहां से भाग कर आश्रम के अंदर जा पहुँची. अर्मान और शापिका उसके पीछे दोड़े. आईशा दोड़के एक कमरे के बातरूम में पहुँची और वहां जाकर वो उल्टी करने लगी. उसे उल्टी करता देख, अर्मान चौंक गया, क्योंकि वो खून की उल्टी कर रहे थी. शापिका उसके नस्दीक जाकर, आईशा की पीछ सहलाने लगे. अर्मान भी उसके नस्दीक आया. खून की उल्टी देख, आईशा भी परिशान हो गई. उसने अर्मान की उर्ट देखा. अर्मान, ये मुझे क्या हो रहे है? गिसुनते ही अर्मान कुछ कहे, उससे पहले शापिका ने कहा. अरे, तुम एक दिव्य जीव को जनम देने वाली हो, और इसलिए तुम्हें इतनी तकलीव हो रही है. पर चिंता मत करो, ये खून की उल्टी होना तो साधारण सी बात है. शापिका, क्यूं जूट बोल रही हो? उसे सज जानने का पूरा हक है. ये कहते हुए अभिलाशा ने उस रूम में प्रवेश किया. ये सुनते ही अर्मान बोल पड़ा. कौन सा सच्छमा? शापिका, बताओ इन्हें. अरे, पर दिव्यजीव! आईशा अभिलाशा के पास गए और शापिका की बात काटते हुए कहा. कौन सा सच्छ? मुझे प्लीज सच बताईए. मैंने अब तक बहुत जूट सुन लिया है. अब और जूट सुनने की ताकत नहीं है मुझ में. ये कहकर आईशा अभिलाशा के और मायूस आँखों के साथ देखने लगे. अभिलाशा कुछ बोले, उससे पहले ही शापिका ने कहा. अभिलाशा, मुझे नहीं लगता कि तुम्हें… शापिका की बात काटने के लिए अभिलाशा ने अपने हाथ से चुप होने का इशारा किया. शापिका, इसी सच जानने का पूरा हग है. ये कहकर उसने आईशा के और देखा. जस रात तुम्हारी मा मारी गई और कालराज मुझे मारने ही वाला था, तब कुछ राक्षसियों ने मुझे बचाया, और जंगल की और मुझे लेकर भागने लगी. उन राक्षसियों में से एक राक्षसी शापिका भी थे. जब हम जंगल की और भाग रहे थे, तब ही हमारा रास्ता दुशकाल ने रोका. दुशकार, काल के वंच के राक्षिसों के गुरू थे जो कई बार अंधेरी दुनिया से काली शक्तियों को खुशकर ताकत लेते थे पर वो जितनी काली शक्तियों से ताकत मांगता उतनी बार वो अपनी कोई कीमती चीज दाओं पर लगाता और कमजूर हो जाता लेकिन उसकी जबान बहुत काली थी वो हमेशा उस काली जबान से कई राक्षिसों को श्राब दे था और वो पूरी जिंदगी पीडा में रहता उम्र काफी ज़्यादा होने के कारण किसी से लड़ तो नहीं सकता था पर उसकी काली जबान हमेशा लोगों को कड़ी सजा देती थी जब हमने उसको भागने से रोका तब शापिका ने उस पर हमला किया पर वो उसे मार नहीं पाई दुशकाल ने मुझे देखा और कहा तुगू काल के अवंज का कलंक है तेरी संतान के कारण ही काल के अवंज के अंत की शुरवात होगी लेकिन मैं ऐसा होने नहीं दूँगा मैं तेरी संतान को श्राप देता हूँ कि जो भी कन्या या राक्षशी उसके बीज को अपनी कोख में रखेगी और दिव्य जीव को जन देना चाहेगी तो उस जीव के जन के तुरंत बाद उस कन्या की मौथ हो जाएगी और कोई मूर्खी होगी जो उस जीव को अपनी कोख में पना देगी मैं काल के अवंज को हमेशा जिन्दा रखूँगा ये कहकर वो हसने लगा अथ अभी शापिका ने उस पर वार करना चाहा लेकिन उसने शापिका को धक्का देकर उसे भी श्राब दिया तुझे मुझे जान से मारने का बहुत शौक है ना मैं तुझे श्राब देता हूँ कि जब तक काल के अवंज खतम नहीं होता तुझे जीना होगा और तब ही एक बड़ा सा तीर उसकी छादी के पार निकल गया वो तीर पीछे से किसी देव ने उस पर चलाया था वो देख हम सब राक्षसी जंगल की ओर भाग गए ये संते ही अर्मान घबराया और अपनी मा के पास जाकर पूछा मतलब अगर आईशा ने हमारी संतान को जनम दिया तो वो उसके जनम के बाद तुरंत मर जाएगी अभिलाशा ने धीरे से हां कहा ये देख आईशा परिशान हो गए और उसकी आँखे नम हो गए उसने अर्मान की ओर देखा वो अर्मान से कुछ कहती है उससे पहले ही अर्मान ने अपनी मा से पूछा कोई तो रास्ता होगा न मा पर अभिलाशा ने नीचे देख ना का इशारा कर अपना सिरह लाया अर्मान शापिका के पास गया शापिका कोई तो रास्ता होगा है न अर्मान, हम समझते हैं, पर यही तुम्हारी और आईशा की तकदीर है पर मुझे यह मनसूर नहीं, कोई तो रास्ता होगा, हम ऐसे कैसे हार्मान सकते है अर्मान ने तर्क देते हुए कहा आईशा यह सुन के अर्मान के सामने रोने लगी और अर्मान के नस्दीक जाकर उसने अर्मान के गालों पर अपने हाथ रखते हुए कहा देखो अर्मान, मैं जानती हूँ कि मेरे और तुम्हारे लिए एक दूसरे से जुदा हो पाना मुश्किल है लेकिन अगर मेरी कुर्बानी से इस दुन्या में शांती आती है तो मैं खुशी खुशी इसे जनम दूँगी लेकिन तुम ही तो कह रहे थी कि इसके जन्म से पहले ही इतना बवाल हो रहा है तो आगे जाके क्या होगा पर अर्मान, तुम्हारी माने, मेरी माने, शापिकाने, कितना कुछ साहा है और कितने दानुपों और देवों ने अपनी कुर्बानी दी है अगर शांती लाने का यही तरीका है तो मैं तहियार हूँ यह सुनके अर्मान रूने लगा अभिलाशा उसे सम्हालने की कोशिश करती है और तब ही शापिका जोर-जोर से चिलाते हुए कमरे की खिड़की की ओर भागती है कौन है वहाँ? कौन है? क्या हुआ? अभिलाशा ने पूछा मैंने किसी को हमारी बाते सुनते हुए देखा यह सुनते ही अर्मान और आईशा एक दूसरी की ओर देखने लगे यह सब जाने के लिए सुनते रहे है फाना